नमस्कार, Currency Morning Podcast में आपका स्वागत है, आज 28 सब्टेंबर, अगर पिछले अपते की अगर हम बात करें तो USD INR में हमने करीबन प्राइजस में एक अच्छा खासा मूव आते वे देखा, हमने हाई में करीबन 73.98 के उपर जाते वे देखा, और वहीं अगर लो की बात करें तो 73.30 के करीब आते वे देखा, बट ओर और शॉर्ट कवरिंग दिखा रहा है, जिजन से हमने इंटरनेशन में भी देखा, डॉलर में जो तेजी है, उसका सीदा-सीदा असर USD INR पर पर पढ़तावा दिखाई दिया, और जबी भी डॉलर इंडेक्स में तेजी रहती है, तो का एक वेपरित मूव, हम ERO, GBP और JPY में देखते हैं, और रिजल्टन हमने देखा, ERO में करीबं 1.5% की गिरावट के साथ 85-80 के करीब मार्के क्लोज होतावा दिखाई दिया, पाउंड में भी हमने पॉने परसंट से ज़्यादा की गिरावाट आते वे देखी, जो प्रा हमने देखा, 70 के नीचे क्लोज होता हुआ दिखाई दिया, टेक्निकली 70 के नीचे क्लोज होना GPY के लिए एक विकनेस का संकेत है, और लॉंग लिक्विशन भी हमने बनते हुए देखा, वहीं सुकरवार के सेशन की अगर बात करें तो USDINR में जो सब्टेंबर वाइदा है ये करीबर 73.72 के करीब क्लोज होता हुआ दिखाई दिया, आज की ओपनिक 73.68 के करीब की होनी है, ठोड़ा बहुत पुल बैक है बट अभी इंटरेशन में आप देखेंगे तो 94.50 के ऊपर डॉलर इंडेस कंटीनियू मूग कर रहा है, जो कहीना कहीं हमें एक अपसाइड अभी भी दिखा रहा है, जो 94.80, 94.90 तक का लेवल दिखा सकता है, वहीं ERO GBP दोनों में हमने सुकुलार के सेशन में गिरावट देखी, आज की ओपनिंग भी साइड़ टू नेगेटिव रह सकती, जहां ERO आयरना 85.70 के करीब ओपन होता हुआ दिखाई देगा, वहीं JPY म में भी थोड़ा बहुत बाउंस ओपनिंग है, बट 70 के नीचे काउंटर भी रहनी की उमीद है, इंटरनेशन में Wix में ड्रॉप है, जिसके चलते आज equity market में थोड़ा बहुत recovery दिखाई दे सकता है, जबकि dollar index 94.50 के उपर strong दिखाई दे रहा है, डेटा पाइंट के अगर बात करें, तो आज चाइना national day holiday के चलते बंद रहेगा, जबकि euro zone से हम ECB president की speech देखेंगे, FOMC member master की speech हम ये आज के session में बनते विए देखेंगे, महीं चाटी के लिए अगर हम बात करें, तो euro iron अभी भी cloud के नीचे है, 200 day moving average के नीचे, जो कई न कई संकेत, डाउन साइड के पाउन की बात करें, तो हमने यहां पे inverted cup and handle pattern breakout होते विए देखा, और साथ में 200 day moving average के नीचे है, जो कई न कई संकेत देता है, 90.80 तक के भी level हम देख पाएगे, आज थोड़ा bounce जरूर है, बट उस पाउन पे हमें बेज के चलना अच्छी, ECB को भी red color में है, इसी के साथ आ लाइक और शेर जरूर कीजिए, धन्यवाद.